Hello guys, welcome to our channel. और इस वीडियो में आप सीखने वाले हैं Apomixis क्या है और साथ ही हम यहाँ पर देखेंगे polyembryony क्या होती है। तो सबसे पहले हम इसकी थ्योरी देख लेते हैं, उसके बाद समझेंगे इसके डायग्राम्स। तो आइए देखते हैं यहाँ पर Apomixis क्या है। तो अगर कोई प्लांट बगैर फर्टिलाइजेशन के ही सीड का फॉर्मेशन करता है तो उसे कहा जाता है Apomixis. क्या होता है Apomixis में? तो विदाउट फर्टिलाइजेशन जो प्लांट है वो क्या करता है, सीड का फॉर्मेशन करता है। ये जो रिप्रोडक्शन है वो एसेक्सुअल टाइप का रिप्रोडक्शन होता है एक्चुअल में, यानी Apomixis में अगर रिप्रोडक्शन हम देखें तो एक्चुअल में कैसा रिप्रोडक्शन है, एसेक्सुअल टाइप का। बट ये मिमिक होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के, यानी कि दिखाई हमें कैसा देता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जैसा ही दिखाई देता है, क्योंकि जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है तब सीड का फॉर्मेशन होता है, ओके। बट यहाँ पर क्या होता है कि बगैर फर्टिलाइजेशन प्रोसेस के ही यहाँ पर सीड का फॉर्मेशन हो जाता है। तो एक्चुअल में कैसा होता है Apomixis में रिप्रोडक्शन, तो एसेक्सुअल टाइप का रिप्रोडक्शन होता है। आगे कहा है कि in some species apomixis occurs as the diploid egg cells is formed without meiosis and develop into embryo without fertilization. तो यहाँ पर क्या हुआ कि जो एग है ना, जो एग सेल होती है वो क्या करती है यहाँ पर, वो यहाँ पर एम्ब्रियो का फॉर्मेशन कर देती है, ठीक है। जो एग होता है वो डिप्लॉइड टाइप का होता है और उसी से डिप्लॉइड टाइप का ही यहाँ पर एम्ब्रियो बन जाता है। तो यहाँ पर क्या होता है, जो एग सेल है उसमें कोई मियोसिस सेल डिवीजन नहीं होता है, बट फिर भी यहाँ पर क्या होता है, एम्ब्रियो बन जाता है और एम्ब्रियो से फिर आगे जाके एक जो सीड है उसका फॉर्मेशन हो जाता है और फिर फ्रूट का फॉर्मेशन हो जाता है। तो यहाँ पर क्या बताया है कि Apomixis में क्या होता है, यहाँ पर जो डाइपोल एग होता है उसी से यहाँ पर विदाउट फर्टिलाइजेशन एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होता है। In some varieties of citrus and mango, the nucellus cells divide and produce into the embryo sacs to develop into embryo. In such cases, each ovules may contain the several embryo and this contain is called polyembryony. यहाँ पर क्या बताया है कि कुछ जो सिट्रस फैमिली के प्लांट्स है, जैसे कि नींबू और संतरा के जो प्लांट्स आते हैं, उनमें इस टाइप की Apomixis पाई जाती है। मैंगो में भी कुछ जो मैंगो के प्लांट्स है उनमें भी Apomixis पाई जाती है। इसमें क्या होता है कि जो ओवल होता है उसके अंदर जो न्यूसेलस होता है वो न्यूसेलस की जो सेल्स होती है वही डेवलप होती रहती है और वही एम्ब्रियो का फॉर्म कर देती है। यानी कि न्यूसेलस से यहाँ पर क्या बनते हैं, एम्ब्रियो बनते हैं। क्या होता है, न्यूसेलस से भी यहाँ पर जब एम्ब्रियो बनते हैं और न्यूसेलस के सेल तो बहुत सारी होती है ओवल के अंदर हम देखते हैं, तो न्यूसेलस से जब एम्ब्रियो बनते हैं तो बहुत सारे जब एम्ब्रियोज बन जाते हैं एक ही सीड के अंदर, तो उसे कहा जाता है polyembryony. क्या कहा जाता है उसे? polyembryony कहा जाता है। और ऐसा जो है वो सिट्रस एंड मैंगोज में देखने को हमें मिलता है। Apomixis is important for producing hybrid variety of fruits and vegetable. जो Apomixis है इसका अगर हम इम्पोर्टेंस देखें तो इम्पोर्टेंस क्या है इसका कि इसकी हेल्प से हम हाइब्रिड फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स को प्रोड्यूस कर सकते हैं। यानी हम हाइब्रिड टाइप के फ्रूट्स और वेजिटेबल्स यहाँ पर बना सकते हैं और इससे हम क्रॉप प्रोडक्शन भी एक लार्ज अमाउंट में कर सकते हैं। यानी कि हमारा जो क्रॉप प्रोडक्शन है उसको भी हम इंक्रीज कर सकते हैं with the help of apomixis. तो ये जो टॉपिक है इसमें Apomixis और यहाँ पर polyembryony दोनों ही टॉपिक्स को हमने अंडरस्टैंड किया। अब यहाँ पर हम डायग्राम की हेल्प से देखते हैं। देखिए यहाँ पर ये है ओवल के स्ट्रक्चर, इसमें यहाँ पर ये जो न्यूसेलस की सेल्स होती है ये क्या करते हैं, यहाँ पर बहुत सारे छोटे-छोटे इस टाइप से एम्ब्रियो बना लेती है। ठीक है, क्या करती है, न्यूसेलस के सेल्स जो है वो बहुत सारे एम्ब्रियो बना लेती है। यहाँ पर आप देखेंगे कि ये एक सीड है और इस सीड के अंदर ये छोटे-छोटे बहुत सारे आपको एम्ब्रियोज दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, तो इस टाइप से अगर एक ही सीड के अंदर बहुत सारे एम्ब्रियोज हमें देखने को मिलते हैं तो उसे ही कहा जाता है polyembryony सीड। यहाँ पर देखिए ये सीड है, इसमें यहाँ पर इस टाइप से थ्री फोर यहाँ पर क्या है, एम्ब्रियोज हैं। ये सीड जब हम बोएँगे खेत में तो इससे एक साथ थ्री फोर यहाँ पर छोटे-छोटे पौधे निकल कर आएँगे। जैसे गेहूँ में भी इसी टाइप से होता है, तो गेहूँ में भी polyembryony पाया जाता है। तो ये होता है polyembryony यहाँ पर। और यहाँ पर ये जो सीड का फॉर्मेशन हो रहा है वो विदाउट फर्टिलाइजेशन हो रहा है, है ना, इसलिए यहाँ पर Apomixis भी इसी के साथ में है। ठीक है, यानी कि ये दोनों ही जो टॉपिक है वो एक दूसरे से रिलेटेड है। और डायग्राम देख लेते हैं। यहाँ पर एक और डायग्राम दे रखा है। जैसे कभी-कभी क्या होता है कि जो न्यूसेलस के सेल्स होती है एम्ब्रियो सेक के चारों ओर, वो डेवलप होके एम्ब्रियो बना लेती है, या फिर कभी-कभी क्या होता है कि जो एंटीपोडल सेल्स होती है, जो एंटीपोडल सेल्स होती है वही डिवाइड होके एंटीपोडल एम्ब्रियो बना लेती है।
ठीक है। कभी-कभी क्या होता है कि जो एग सेल है उससे हमें यहाँ पर एम्ब्रियो देखने को मिलता है, और कभी-कभी एंटीपोडल सेल्स है, और कभी-कभी न्यूसेलस की जो सेल्स होती है ना वो भी एम्ब्रियो बना सकती है। तो Apomixis में जो यहाँ पर एम्ब्रियोज बनते हैं वो या तो एक सेल से बन जाते हैं, यहाँ पर सपोज एक सेल थी पहले तो एक सेल से जो एम्ब्रियो बनता है उसे हम बोलते हैं जाइगोट एम्ब्रियो, ठीक है। एंटीपोडल सेल से जो एम्ब्रियो बनता है उसे हम बोलते हैं एंटीपोडल एम्ब्रियो। ऐसे अगर न्यूसेलस से यहाँ पर एम्ब्रियो बनता है न्यूसेलस के सेल से, तो उसे हम कहते हैं न्यूसेलस एम्ब्रियो। तो किसी भी प्रोसेस से यहाँ पर एम्ब्रियोज बन जाते हैं, और जब एक से अधिक एम्ब्रियो बनते हैं और वो भी विदाउट फर्टिलाइजेशन, तो उसे ही कहा जाता है polyembryony प्रोसेस। और साथ में यहीं पर होता है Apomixis भी, क्योंकि विदाउट फर्टिलाइजेशन यहाँ पर क्या हो रहा है, सीड का फॉर्मेशन हो रहा है। तो आई होप आपको ये टॉपिक अच्छे से क्लियर हो गया होगा। यहाँ पर एक और डायग्राम है हमारे पास, ये देखिए, इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पर देखिए एक ही सीड के अंदर यहाँ पर इस टाइप से फोर अलग-अलग साइड पे ये इसका जर्मिनेशन हो रहा है। मतलब यहाँ पर फोर जो है वो एम्ब्रियो से थे एक ही सीड के अंदर, पूरा एक सीड था और उसके अंदर यहाँ पर फोर एम्ब्रियो थे, ठीक है, और फोर ने ही जर्मिनेशन प्रोसेस की। तो ये होता है polyembryony में, ठीक है। Thank you so much for watching this video. Thank you.